नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल कल्पना ओलिन वन पर आज हम आपको करके दिखा रहे हैं नटराज आसन अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए अब इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आप सीधे खड़े हो जाएं अब दाइने घुटने को थोड़ा मोडते हुए बाए पैर को उपर उठाए अब बाए हाथ को बाए पैर के उपर कुछ दूरी पर रखें धायने हाथ को कोहनी से मोड़ कर पाय हाथ के उपर रखे हतेलियों को आशिरवात की मुद्रा में रखे इस तरह के से इसासन को दोहराएं इसासन को करने से पैर मजबूत होते हैं मेरू दंड सशक्त होता है छाती चोड़ी होती है शरीर शुडोल होता है अब इसका दूसरा तरीका है सबसे पहले आप सीधे खड़े हो जाएं अब दाहेने पैर को पीछे की तरफ मोड़ते हुए सरलता से उपर की तरफ उठाएं पैर के अंगुठे को पकड़ ले धीरे धीरे शरीर को संतुलन बनाते हुए अपने हाथ को लंबवत करें हतेली जमीन की तरफ होनी चाहिए सास प्रसाव प्रसास सभाविक रूप से लेते रहें इस आसन को करने से आपके पेट को लाब मिलता है आपकी मेरु दंड बिल्कुल ठीक है